बहुत समय पहले की बात है, कानपुर गांव के एक छोटे से घर में दया अपनी बेटी बबीता के साथ रहा करती थी। उसके पति का देहांत हो चुका था, जिसके बाद वो अपनी सास रोशन और अपनी ननद माधवी के साथ रहती थी। एक दिन रोशन दया से कहती है, ए दया बहू, जल्दी से जा और चाय बना ला, और हाँ मुझे भूख लगी है, खाना भी बना देना। ये देखकर वो कहती है, माँ जी मुझे बाहर सब्ज़ी बेचने जाना है, आप ऐसा क्यों नहीं करते, आप माधवी से कह दें कि वो खाना बना दें। ये देखकर रोशन गुस्सा होती है और कहती है, कल मोही नास पीटी जन्म चली, पहले मेरे बच्चे को खा गई, अब मेरी बेटी को खाना चाहती है। माधवी कहती है, भाभी अगर डायन हो ना वो भी तुझे देखकर शर्मा जाए, तुझे शर्म नहीं आती, तू मुझसे काम करवाएगी, एक तो हमारे घर पे रहती है और ऊपर से, अब जल्दी से जाओ और खाना बना। इसके बाद दया खाना बनाने चली जाती है और उसके बाद वो सब्ज़ी बेचने के लिए चली जाती है। मार्केट में एक और आदमी जिसका नाम अय्यर होता है वो भी सब्ज़ी बेचा करता था। बबीता को देखकर वो कहता है, ये कल मोही डाइन आ गई, अब हर कोई इससे ही सब्ज़ी लेगा। इसकी छोटी बच्ची को देखकर सब इस पर तरस खाते हैं और वो सब्ज़ी वाली टोकरी में अपनी रिंग फेंक देता है और कहता है, गांव वालों गांव वालों जल्दी आओ, देखो इसकी टोकरी में रिंग है, वो भी मेरी। दया कहती है, अय्यर भाई जी आप कैसे बातें कर रहे हैं, और टोकरी में से रिंग नज़र आ जाती है। ये देखकर गांव वाले कहते हैं, ये तो बड़ी चोर निकली, इसे यहाँ से भगाना पड़ेगा, भाग जा यहाँ से। इसके बाद वो दया और बबीता को वहाँ से निकाल देते हैं। दया एक जगह रोने लग जाती है। <laughs> ये देखकर बबीता कहती है, माँ आप चिंता मत करो, कल आपकी सब्ज़ी कोई ना कोई खरीद लेगा, देखना आप। अगले दिन वो दोनों सब्ज़ी लेकर निकलती हैं। तभी एक गाड़ी आती है, दया को टक्कर मारती है, उसकी सब्ज़ी नीचे गिर जाती है। उस गाड़ी में से एक आदमी बाहर आता है और कहता है, आप ठीक तो हैं? दया कहती हैं, हाँ मैं तो ठीक हूँ, लेकिन मेरी सब्ज़ी नहीं है। ये देखकर जेठालाल कहता है, I am sorry, मेरा नाम जेठालाल है, मैं आपकी सारी सब्ज़ी खरीद लेता हूँ, और उसे पैसे दे देता है। समय बीतता है और रोज़ाना जेठालाल दया से सब्ज़ी खरीदा करता था। एक दिन बबीता जेठालाल से कहती है, अंकल आप मुझे बहुत अच्छे लगते हो, आप ऐसा करो मेरी माँ से शादी कर लो, मेरी माँ भी बहुत अच्छी है। ये देखकर जेठालाल हंसने लग जाता है। <laughs> वहीं दूसरी तरफ जेठालाल की माँ कोमल के साथ आ रही होती है।
दया।
तभी कोमल की तरफ एक गाड़ी बढ़ती है। दया कोमल को धक्का देती है और खुद गाड़ी के नीचे आ जाती है। हॉस्पिटल में कोमल कहती है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा, और तुम्हारी बेटी बता रही थी कि उसे मेरा बेटा कितना पसंद है, मैं चाहती हूँ कि तुम अपनी बच्ची के लिए मेरे बेटे से शादी कर लो।
और दया बबीता की खुशी के लिए मान जाती है। तो दोस्तों, कैसा लगी आपको आज की हमारी ये स्टोरी? आज की पहेली ये है, दया की टोकरी में रिंग कौन फेंकता है? जल्दी सोचिए और अपना आंसर नीचे कमेंट कर दें। साथ ही अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए।